हेलो फ्रेंट्स, विलकम डूमा यूटूब चेनल, मेरा नमित सहब दिन, दोस्तो तेज और लंबी दोड़ लगाना हर कोई चाता है, लेकिन हर कोई ये कर नहीं पाते हैं, क्यूंकि उनको सही तरीका पता ही नहीं होता है, तो दोस्तो आज किस वुडियो में रनिंग सही तर आपकी रनिंग स्पीड सही नहीं हो पा रही है, दोस्तो रनिंग करते वक्त आपकी सांसे बहुत ही जल्दी भूलने लगती है, आप बहुत जल्दी ठाक जाते हैं, आपका सोल्डर तुरंत बहुत ही कम समय में जाम हो जाता है, आपका पैर हैंड खुलता नहीं है, तो दो दोस्तों इस वुडियो में बने रहें शुरू से अंध तक क्योंकि इस वुडियो में रनिंग से रिलेटेड फूल इंफोर्मेशन दिया जाएगा तो दोस्तों ज्यादा समय नहीं लेते हुए चलिए शुरू करते हैं टिप नमर वन दोड़ने से पहले स्टेचिंग और वार्माप जरूर करें देखिए जब हम लोग रनिंग करने जाते हैं तो उससे पहले हम लोगों का बोड़ी पूरी तरह रिलेक्स मोड में होती है और हम लोगों के बोड़ी का जितना भी मसल है वो भी पूरी तरह रिलेक् जाते हो और आपकी रनिंग स्पीड भी अच्छा नहीं हो पाती है बढ़ नहीं पाती है तो दोस्तों आप जब भी रनिंग करना शुरुवात करें तो आप स्टेचिंग या वार्म अप जरूर करें दोस्तों अगर आपको वार्म अप करना नहीं आता है तो आप हमारे इस व जमीन पर पार को कैसे पटकना चाहिए तो देखिए जब आप रनिंग करना स्टार्ट करते हो तो आपका बोड़ी आगे की और 15-30 डिग्री जुका हुआ होना चाहिए और आपके सीर का पोजिसन आगे की और पूरी तरह सीधा होना चाहिए क्योंकि जब हम लोगों का बोड़ी आगे की और 15 से 30 डिगरी जुका हुआ होता है तो हमारे बोड़ी को ऐसा फिल होता है कि मैं आगे की और गिरने वाला हूँ तो इसी वज़ा से हम लोगों का पैर जल्दी जल्दी उठने लगता है आगे की और बढ़ने लगता है जिसके बज़ा से हम लोगों का running speed कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है टिप नमबर 3 दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा आप अपने पैरो का landing कैसे करेंगे जब भी आप running करना शुरुवात करेंगे तो आप अपने पैरो का landing फ्लैट करें यानि की hill और पंजा एक साथ जमीन पर लाएं क्योंकि सुरुवात में आपके body में बहुत ही ज़्यादा energy होता है थोड़ा सा running speed slow रहेगा आपका लेकिन आपके body में बहुत ज़्यादा energy होता है ताकि आपको last round तक अच्छा performance देना है अच्छा करना है इसलिए आपको energy को बचा के रखना है अगर आप शुरुवात में ही आप अपने पंजा पर अगर landing करेंगे तो आप बहुत ही जल्दी ठक जाएंगे दोस्तो जब आपका last round बचे या दो round आपका जब बचे तो आप अपने पंजा पर ही landing करें दोस्तो इससे आपका running speed बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा tip number 4 दोस्तो अब मैं आपको बताऊँगा running करते वक्त सांस कैसे ले जब भी आप running करना start करते हैं तो आपको शुरुवात में नाक से सांस लेना है और नाक से सांस छोड़ना है क्योंकि उस टाइम आपके बोड़ी में बहुत ज़्यादा energy होता है शुरुवात होता है आपके running का तो उस टाइम आप नाक से सांस ले और नाक से छोड़े जब आपको लगने लगे कि थोड़ा ठक चुका हूँ तो आपको उस टाइम मुझ से सांस लेना है और नाक से छोड़ना है जब लास्ट लास्ट में आपको लगे कि पूरी तरह ठक चुका हूँ आपको ऐसा फिल हो तो उस टाइम फिर आपको क्या करना है दोनों काम करना है मुझ से सांस लेना है नाक से भी सांस लेना है और दोनों से छोड़े तो इसी तरह अगर आप करेंगे तो आपका running बहुत ही अच्छा होगा और आप अपना running भी complete कर लेंगे और भी लोगों से बहतर performance करेंगे टिप नमबर फाइब दोस्तो अब मैं आपको बताऊंगा अगर आप running करते हैं तो आपको क्या खाना चाहिए ताकि आपको running करने में बहुत ही ज़्यादा help मिले दोस्तो रात में चना, मूंग, सोयाबीन का बीज ये तीनों को फूलने के लिए दे दें सुभा में आप जब सो कर उठेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से फुला हुआ मिलेगा लेकिन आपको उस टाइम खाना नहीं है सुभा जब आप running करने के लिए जाएंगे तो केला खाकर आप running करने के लिए जाएं ताकि आपको अच्छे से energy मिले running करने के लिए दोस्तो जब आप फिल से रनिंग करके आएंगे तो भीगोया हुआ चना, मुंग, सोयावीन का बीद जो आप रखे हैं वो चवा चवा कर अच्छे से आपको खाना है ताकि अच्छे से डाइजेस्ट हो दोस्तो आज का वीडियो हुआ समापत, ये वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताएं, अगला वीडियो आपको कौन सा टॉपिक पर चाहिए, ये भी कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही ज्यादा मेहनत लगा है भाई तो आप लाइक जरूर करें बहुत ही ज्यादा मेहनत लगता है धूप में बैटकर वीडियो बनाना पड़ता भाई देख सकते हैं और यह इतना देर काई मेहनत नहीं है जितना देर आप देखें वीडि ना बूले, सब्सक्राइब जरूर करें, अगला वीडियो कौन सा टॉपिक पर चाहिए, ये भी कमेंट करके जरूर बताएं, मिलते फिर एक नए वीडियो में, तो आज के लिए तना ही जय हिंद, जय भारत!